हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे trading strategy based on pivot point और VWAP, यानी यहाँ पे हम दो इंडिकेटर PIVOT POINT और VWAP को यूज करके TRADING STRATEGY फॉर्म करेंगे। और यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे आप PIVOT POINT और VWAP को ट्रेडिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि कैसे आप इन सब के बेसिस पे नो ट्रेडिंग जोन आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये आइडेंटिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कहाँ पे ट्रेड नहीं करना है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है और ये आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करेगा। उसके बाद क्या हम इसको ऑल टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर किस टाइम फ्रेम में इस्तेमाल करना वो मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ क्या ये इंट्राडे के लिए है या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए, वो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन सब पॉइंट के बेसिस पे हम TRADING STRATEGY फॉर्म करते हैं बेस्ड ऑन VWAP और PIVOT POINT। हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं trading strategy based on pivot point और VWAP, यानी यहाँ पे हम दो इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे, PIVOT POINT और VWAP, और उसके बेसिस पे यहाँ पे हम TRADING STRATEGY फॉर्म करेंगे। और यहाँ पे हम क्या-क्या देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे कि PIVOT POINT और VWAP को यूज करते हुए आप ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, ये हमें प्रॉफिट बनाने में कैसे हेल्प करेगा और ये हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में कैसे हेल्प करेगा। उसके बाद यहाँ पे हम नो ट्रेडिंग जोन कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी हमें वो ट्रेडिंग जोन भी आइडेंटिफाई करना है जहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करना है और ये आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को बहुत इंक्रीज करेगा। उसके बाद क्या हम इसको ऑल टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर किस टाइम फ्रेम में यूज करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ ये इंट्राडे के लिए है, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए, इन सब पॉइंट के ऊपर हम एक एक करके बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका आईसीआईसीआई बैंक का 5 मिनट वाला चार्ट है। तो यहाँ पे आप टाइम फ्रेम से ही समझ गए होंगे ये जो स्ट्रेटजी है किसके लिए, ये स्ट्रेटजी आपका इंट्राडे के लिए है। इसके बेसिस पे आप पोजिशनल या फिर स्विंग ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। अब क्यों नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम जो इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं वो कर रहे हैं VWAP। अब देख रहे हैं यहाँ पे हम सबसे पहला VWAP indicator का इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके साथ साथ PIVOT POINT indicator का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये जो रेड कलर का लाइन है ये आपका VWAP है और बाकी व्हाइट कलर का जो मल्टीपल लाइन दिख रहा है ये आपका है PIVOT POINT। तो यहाँ पे हम इस दो इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं।
अब जो VWAP होता है वो आपका इंट्राडे में जो मोमेंटम आता है उस मोमेंटम को इंडिकेट करता है और ये इंट्राडे में थोड़ा ज़्यादा सटीक होता है, इसलिए हम यहाँ पे intraday trading कर रहे हैं। और अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो यहाँ पे हमने फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम लिया है और अगर आप चाहो तो यहाँ पे 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम भी ले सकते हो, क्योंकि यही दो टाइम फ्रेम के बेसिस पे सटीक intraday trading किया जा सकता है। अगर आप 30 मिनट या फिर वन आवर पे जाते हो तो उतना सटीक इंट्राडे ट्रेड नहीं होगा। तो आप यहाँ पे 5 मिनट या फिर 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हो। और ये जो TRADING STRATEGY है ये इंट्राडे के लिए TRADING STRATEGY है। तो बहुत हद तक काफ़ी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब हम जो नो ट्रेडिंग जोन है उसको आइडेंटिफाई करते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना TRADING STRATEGY भी फॉर्म करेंगे, यानी यहाँ पे हम ट्रेडिंग सेटअप कैसे तैयार करेंगे, कैसे हमें इसके बेसिस पे ट्रेड लेना, वो भी मैं आपको गाइड करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको PIVOT POINT पे फोकस करना, व्हाइट लाइन पे फोकस करना। आपको एक पी दिखेगा, ये आपका क्या होता है, मेन पाइवट लाइन होता है। इसको आपको मार्क कर लेना, इसका लेवल क्या है वो भी आपको नोट कर लेना, 861 करीब है। इसका क्या इंपॉर्टेंस है मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसके ऊपर देख रहे हैं ये आपका रेजिस्टेंस वन है, रेजिस्टेंस टू है, रेजिस्टेंस थ्री है, ऐसे ही रेजिस्टेंस फोर भी आएगा। नीचे में आपका support one, support two, support three, support four ऐसे ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या फाइंड करना है, P plus R one divided by two जो लेवल है वो फाइंड करना, और at the same time P plus S one divided by two ये लेवल फाइंड करना है। तो हम इसको फाइंड कैसे करेंगे, इस PIVOT POINT का लेवल क्या है, इस PIVOT POINT का जो लेवल है लगभग आपका है 861 के करीब, और इस रेजिस्टेंस लाइन का जो लेवल है वो है आपका 865 के करीब। तो डिवाइडेड बाई टू अगर हम कर देते हैं तो यहाँ पे आता है आपका 863 के करीब। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 863 के करीब यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे जो कि हमारा लगभग इसके करीब होगा। उसके बाद एट द सेम टाइम इन दोनों के बीच हम ऐसे ही फाइंड करेंगे जो कि हमारा इस लेवल के करीब होगा। अब यहाँ पे क्या हो गया, इन सबको मैं क्लियर कर देता हूं। तो इस तरीके से आप एग्जैक्ट लेवल फाइंड कर सकते हैं, नहीं तो आप आसपास भी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, एग्जैक्ट ड्रॉ करने की जरूरत भी नहीं है। ये जो बन जाएगा आपका नो ट्रेडिंग जोन, जहां पे हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना है, जहां पे ट्रेडिंग करने में ट्रैप होने या फिर लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो लोग कंप्लीटली सेफ जाना चाहते हैं वो यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन जो लोग रिस्क लेने को तैयार हैं, जो लोग रिस्की ट्रेडर है, वो यहाँ पे भी ट्रेड कर सकते हैं। कैसे ट्रेड कर सकते हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो सेफ जाना चाहते हैं तो ये जोन आपको आइडेंटिफाई करना होगा और इस जोन में आप ट्रेड मत कीजिए, रिस्क लेना को तैयार है तो आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अब हमारा स्ट्रेटजी क्या है, इसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे करेंगे, चलिए वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान से समझना है।
अब देखिए जो हम ट्रेडिंग डिसीजंस लेंगे उसमें VWAP का बहुत ज़्यादा रोल होगा और ये रेड कलर का लाइन आपका VWAP का लाइन। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि पहला 15 से 20 मिनट यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे। इस टाइम पीरियड में भी हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे। तो जो नो ट्रेडिंग जोन है उसमें और पहला 15 से 20 मिनट हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे। ये सब पॉइंट आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ये जो ट्रैप होता है, जो अनवांटेड मूव होता है, जो हमें समझ में नहीं आता या फिर जहाँ पे वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होता है, उन सबको यहाँ पे हम फिल्टर कर रहे हैं। अब देखिए इनिशियल का हमने 3-4 कैंडल ऐसे यहाँ पे हमने छोड़ दिया। उसके बाद क्या बन गया, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल बन गया। अब यहाँ पे देखिए प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, यानी VWAP को ब्रेक करके ऊपर निकला। अब जैसे ही प्राइस VWAP को ब्रेक करके ऊपर निकला, ये रेजिस्टेंस लेवल किसमें कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट में कन्वर्ट हो गया। अब जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे। बाई कब करेंगे, प्राइस VWAP को ब्रेक करके ऊपर निकले, वापस से नीचे आए और दोबारा इस लेवल को रिटेस्ट करें और ये जो आपका सपोर्ट लेवल बना है इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट करें और फिर प्राइस ऊपर निकले यहाँ से, तब यहाँ पे हम बाइंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यानी दोबारा इस लेवल पे आने का वेट करेंगे और उसके बाद हम बाई करेंगे। सिमिलरली अगर प्राइस आपका ऊपर से नीचे आता है तो यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे सेल साइड की तरफ, हम वेट करेंगे प्राइस वापस से यहाँ पे आएगा और ये जो रेजिस्टेंस लेवल बना इसको रिस्पेक्ट करेगा और फिर प्राइस नीचे आने लगेगा, तब हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। यानी लेवल को रिटेस्ट करने का वेट करेंगे और तब हम पोजीशंस लेंगे। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे वापस से लेवल रिटेस्ट होगा तब। अब देखिए वापस से यहाँ पे आया और लेवल रिटेस्ट हुआ है। तो इसके बाद जैसे प्राइस ऊपर निकला है इस लेवल करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। एसएल जो होगा इस पोर्शन का लोएस्ट पॉइंट, उसको आप एज एसएल के रूप में काम कर सकते हैं, रख सकते हैं। हमारा एसएल डिफाइन हो गया। टारगेट प्राइस पहला आपका आर वन, are to और आर थ्री, ये हमारा टी वन, ये हमारा टी टू और ये हमारा टारगेट थ्री हो जाएगा। और इसने ऊपर गया और तीनों टारगेट प्राइस को हिट किया। तो यहाँ पे हम जो बाई कर रहे हैं वो लगभग आपका 862 के लेवल बाई कर रहे हैं। पहला टारगेट प्राइस है लगभग आपका 865 का, दूसरा टारगेट प्राइस है आपका 870 का और तीसरा टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो लगभग आप 873 के करीब, यानी लगभग यहाँ पे आपको 11 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। 11 पॉइंट का प्रॉफिट दैट मीन्स टू मुझे यहाँ पे लगभग डेढ़ परसेंट के करीब प्रॉफिट मिल रहा है और डेढ़ परसेंट का प्रॉफिट इंट्राडे में सफिशियंट प्रॉफिट माना जाता है। इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो, या नहीं तो फ्यूचर्स में, या नहीं तो इंट्राडे ट्रेड में भी बनाया जा सकता है। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पे जो भी आप ट्रेड ले रहे हो इससे स्लाइटली आपको इन द मनी में ट्रेड लेना है। यहाँ पे आपको हमेशा इन द मनी में जाना है, यहाँ पे आपको एटीएम या फिर ओटीएम पे भी नहीं जाना है, आपको हमेशा इन द मनी में ट्रेड करना प्रेफर करना है।
तो यहाँ पे कब ट्रेड लेना ये आपको डाउट हो गया। अब ये कौन सा है, ये हमारा नो ट्रेडिंग में जोन में है, इसलिए यहाँ पे जो भी ट्रेड लेना है वो सिर्फ और सिर्फ रिस्की ट्रेडर के लिए ही ट्रेड बनता है। बाकी अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो जैसे ही पहला रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं, नहीं तो जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हैं। तो जो सेफ है वो बाद में एंट्री ले सकते हैं, थोड़ा बहुत प्रॉफिट को सेक्रीफाइस करते हुए सेफली यहाँ पे ट्रेड लिया जा सकता है। तो इसके बेसिस पे देखा हमने कैसे इंट्राडे ट्रेड हमने सेटअप किया। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे हम पिछले कई दिनों का एग्जाम्पल लेते हैं जिसके जरिए हम इसको और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमें अलग सिचुएशन देखने को मिला। यहाँ पे हमारा PIVOT POINT ये है, ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन बनेगा जो कि काफी नीचे है, तो इसका कोई मतलब है नहीं। अब प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल थ्री के आसपास मूव कर रहा है। प्राइस यहाँ पे नीचे से ऊपर गया और क्या किया इसने, ये जो VWAP है उसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया। तो VWAP को ब्रेक करके ऊपर निकलते बाई नहीं करेंगे, हम वापस से वेट करेंगे जब ये रिटेस्ट करेगा तो। तो देखिए रिटेस्ट इसने यहाँ पे किया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ। तो यहाँ पे हमने बाई साइड की तरफ एंट्री तो ले लिया, हमारा टारगेट प्राइस क्या हो गया, सबसे ऊपर रेजिस्टेंस लेवल ये हमारा टारगेट प्राइस होगा, यानी 865 का टारगेट प्राइस होगा, इन दो पॉइंट का टारगेट प्राइस बहुत छोटा सा है। उसके बाद अगला टारगेट प्राइस की बात करें तो हमारा है 871, ये थोड़ा सा ठीक ठाक टारगेट प्राइस है, लेकिन वो दूसरा टारगेट प्राइस है। स्टॉप लॉस हमें कहां पे रखना पड़ेगा, स्टॉप लॉस मिनिमम हमें रखना पड़ेगा 862 पे या फिर 860 के करीब। यानी यहां पे अगर हम बात करें तो जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो यहां पे मेरे फेवर में नहीं आ रहा। तो आपको अल्टीमेटली क्या चेक करना, सारे ट्रेड जो भी आप ट्रेड ले रहे हैं, चाहे छोटा से छोटा या बिग से बिग, या फिर पोजिशनल ट्रेड ले रहे हैं, या फिर डिलीवरी में ले रहे हैं, या फिर इंट्राडे या फिर ऑप्शंस, कहीं भी ट्रेड ले रहे हैं, लास्ट चीज जो आपको चेक करना, चाहे मैं आपको मैं बताऊं किसी वीडियो में या फिर नहीं बताऊं या फिर किसी वीडियो मिस हो गया, आपको अल्टीमेटली फाइनली आपको यही चेक करना और इसके बाद ही आपको एग्जीक्यूशन पे आना है। ट्रेड लेने से पहले आपको ये चेक कर लेना है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में है या नहीं है। यहाँ पे मेरे फेवर में नहीं है तो यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेंगे, यहाँ पे हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। उसके बाद देखिए रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला है, लेकिन हम कंफर्मेशन के लिए जैसे ही वेट करेंगे अगला रेड कैंडल हो गया तो यहाँ पे भी हम ट्रेड नहीं लेंगे। उसके बाद आपका देख सकते हैं रेजिस्टेंस लाइन करीब ही मूव करता हुआ रह गया, तो हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, हम अपना इस दिन का ट्रेडिंग छोड़ देंगे। ऑलरेडी एक बजे तक का टाइम हो गया है, तो हमें पता चल गया है कि मार्केट में ज़्यादा मोमेंटम नहीं है, हम ट्रेड लेंगे तो नुकसान में फंस सकते हैं, लॉस हो सकता है, ट्रैप में फंस सकते हैं, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। तो देखा अलग सिचुएशन हमने देखा और यहाँ पे हमने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के बेसिस से पहला हमने ट्रेड अवॉइड किया, फिर आपका यहाँ पे प्राइस रेजिस्टेंस लेवल को पकड़ के मूव कर रहा है, तो उसके बेसिस पे हमने देखा कि मार्केट रेंज बाउंड मूव दिखाएगा, उसके बेसिस पे हमने ट्रेडिंग अवॉइड कर दिया। अब उसके बाद दूसरा सिचुएशन देखते हैं, उससे प्रीवियस डे आते हैं।
यहाँ पे भी हमारा जो नो ट्रेडिंग जोन है उससे प्राइस आपका ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, तो इसका कोई मतलब बनता नहीं है। फिर प्राइस देखिए यहाँ पे VWAP को क्रॉस करके ऊपर निकला है। अब वेट करेंगे वापस से लेवल को रिटेस्ट करेगा, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है, VWAP के अलोंग ही मूव कर रहा है, मतलब VWAP के ऊपर भी जा रहा है, नीचे भी जा रहा है, ऐसा ही कैंडल मूव कर रहा है। अब जब भी इस तरह का कैंडल का मूवमेंट हमें देखने को मिले, हमें क्या करना है, यहाँ पे वापस से ट्रेडिंग अवॉइड करना, नहीं ट्रेडिंग लेना है। और ये बहुत जरूरी है कि हमें ट्रेडिंग कब छोड़ना, कब ट्रेड नहीं करना है। यहाँ पे ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे और यहाँ पे जो भी लोग ट्रेड लिए होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो ट्रैप में फंस जाएंगे। लेकिन हमने क्या देखा कि यहाँ पे VWAP के अलोंग ही प्राइस मूव कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि आगे आने वाले टाइम में इस दिन मार्केट आपका एक रेंज पकड़ के मूव दे सकता है, यानी यहाँ पे हमें रेंज बाउंड मूव देखने को मिल जाएगा। ये आइडिया हमें VWAP के बेसिस पे आ गया, इसके बेसिस पे हम यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेंगे और यहाँ पे वोल के भी हम ऑप्शंस ट्रेड नहीं लेंगे क्योंकि प्रीमियम डीके काफ़ी फास्ट होगा। एक टाइम पे अगर आप डिलीवरी लेते हो या फिर फ्यूचर्स में लेते हो तो सिर्फ आपको ब्रोकरेज नुकसान देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप ऑप्शंस में लेते हो तो ब्रोकरेज तो देना ही पड़ेगा, साथ ही साथ जो भी आपका प्रीमियम डीके होगा वो भी आपका नुकसान काउंट होगा। तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा लॉस उठाना पड़ सकता है, इसलिए ऐसे सिचुएशन में हम ट्रेडिंग अवॉइड करना ही प्रेफर करेंगे। एक दो दिन ट्रेड नहीं भी लेंगे तो कोई हमें नुकसान होने वाला नहीं है। और यहाँ पे जब हमें प्रॉफिट मिलता है तो बिग प्रॉफिट मिलता है, इन सारे लॉस को वो रिकवर कर देता है, या जो भी हम ट्रेड नहीं लेते उन सबको ये रिकवर कर देता है। अब यहाँ पे हम इस दिन आ रहे हैं, उससे एक दिन पहले इस दिन भी सेम सिचुएशन देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं VWAP के अलोंग ही मूव कर रहा है, तो इस दिन भी हम ट्रेडिंग सिंपली अवॉइड कर देंगे। और देखिए लगभग आपका ये एक बजे तक इसी करीब मूव किया, फिर थोड़ा सा अपसाइड मूव दिखाया, वापस से VWAP लाइन को पकड़ लिया है। तो ऐसे में हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे क्योंकि ट्रैप में फंस सकते हैं और यही टाइम होता है जहां पे मैक्सिमम लोग ट्रैप में फंसते हैं, सही डिसीजंस नहीं ले पाते हैं। तो हमें ट्रेडिंग कब लेना, हमने एक एग्जांपल बताया था और रिस्की ट्रेडर के लिए था। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास सटीक एग्जांपल मिला, हम एक दो दिन ट्रेड नहीं भी लेंगे ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमें गलत ट्रेड नहीं लेना, वैसा जगह पे ट्रेड नहीं लेना जहाँ पे हमें समझ में नहीं आ रहा, जहाँ पे हम कंफ्यूज हैं। हमें क्लियर कट आइडिया होना चाहिए, वहीं पे हम ट्रेड लेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान समझना, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा सिचुएशन है। ये आपका PIVOT POINT का लाइन है। यहाँ पे अगर हम एवरेज निकालें P plus R one divided by two तो लगभग आपका इसके करीब निकलेगा, वही P plus S one divided by two ये लगभग आपका इसके करीब निकलेगा। यानी ये जो लेवल है ये हमारा क्या बन गया, नो ट्रेडिंग जोन हमारा बन गया। इस जोन में हम ट्रेड नहीं करेंगे, जो रिस्की ट्रेडर है वो ट्रेड कर सकते हैं, अदरवाइज हम नहीं करेंगे। अब देखिए पहला ही कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया है।
तो ये जो VWAP है उसको ऑलरेडी क्रॉस कर गया, यानी VWAP हमारा क्रॉस हो गया। अब हम इसको रिटेस्ट करने का वेट करेंगे और यहाँ पे हमें इसको रिटेस्ट होता हुआ दिखा है, तो हम क्या करेंगे, इसी लेवल के आसपास यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और यहाँ पे पहला टारगेट प्राइस क्या होगा, पहला टारगेट प्राइस हमारा ये होगा और स्टॉप लॉस हम यहाँ पे रख सकते हैं या फिर यहाँ पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो काफ़ी हद तक आपके फेवर में मूव करता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हम पहला ट्रेड लेंगे, फर्स्ट टारगेट प्राइस मेरा ये हो जाएगा। यहाँ पे हम जो एंट्री लेंगे लगभग आपका 828 के करीब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। तो हमारे यहाँ पे फर्स्ट टारगेट प्राइस जो बनेगा वो लगभग आपका फर्स्ट टारगेट प्राइस जो यहाँ पे हमारा बन रहा है वो लगभग आपका 831 के करीब बन रहा है और स्टॉप लॉस जो मेरा बन रहा है वो आपका 826 के करीब बन रहा है। ट्रेड हम 828 के करीब लेंगे। तो यहाँ पे भी अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो पहला टारगेट 3 पॉइंट का, स्टॉप लॉस 2 पॉइंट का, यहाँ पे हम जा सकते हैं। और दूसरे टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो वो मेरा जो यहाँ पे बन रहा है अगला रेजिस्टेंस लेवल है लगभग आपका 841 के करीब। तो यहाँ पे हमने जो ट्रेड लिया वो 828 के करीब लिया और 841 मेरा दूसरा टारगेट प्राइस है जो कि आसानी से हिट हो गया। तो यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो कितना हो गया, लगभग आपका 13 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। 13 पॉइंट का डैट मीन्स टू लगभग मुझे 1.7% का प्रॉफिट यहाँ पे मिला। पहले हमने 1.5% लिया था, दोबारा हमने 1.7% का प्रॉफिट लिया विद इन वीक। और विद इन वीक अगर आपको 3% से 5% का प्रॉफिट मिल रहा तो वो सफिशिएंट प्रॉफिट होता, वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट काउंट किया जाता है। और अगर आप लगातार इस तरह का प्रॉफिट अगले एक साल तक ले आते हो तो आप यहाँ पे देखोगे कंपाउंडिंग बहुत ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है। और इससे ज़्यादा अगर आप प्रॉफिट के लिए भागोगे तो वहाँ पे आप ग्रीड में फंस सकते हो और ग्रीड में फंसने का मतलब है कि आप ट्रैप में भी आसानी से फंस सकते हो। वापस से इससे पीछे भी आते हैं, इस तरह के कई सारे एग्जाम्पल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम इस दिन की बात करें तो ये हमारा क्या पाइवट लाइन है, मेन पाइवट लाइन है। और अगर हम यहाँ पे आर वन की बात करें तो हमारा आर वन देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ऊपर आर वन है। जब आर वन काफ़ी बिग रहे तो यहाँ पे भी थोड़ा सा आपको सावधान होकर ट्रेड करना है क्योंकि इसी के बीच में मूव करता हुआ दिख जाएगा। तो हमारा नो ट्रेडिंग जोन बनेगा, लगभग इसके करीब बनेगा और नीचे में अगर हम बात करें तो ये बनेगा। मतलब इसके बीच में हमें कोई ट्रेड नहीं लेना, सेफ जो जाना चाहते हैं उनको ट्रेड यहाँ पे नहीं लेना है। जो रिस्क लेने को तैयार वो यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अब देखिए क्या हुआ, प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे ये, ये VWAP को क्रॉस करके नीचे आ गया। अब हम वेट करेंगे कि VWAP को लेवल टेस्ट करे, उसको ब्रेक ना करे। अब यहाँ पे देखिए ये क्या किया, VWAP को टच किया और साथ ही साथ इसको ब्रेक करके इसके ऊपर भी क्लोजिंग दे दिया है। मतलब यहाँ पे हमारा लेवल जो था वो इसको रिस्पेक्ट नहीं किया। ये हमारा बन गया था रेजिस्टेंस लेवल, लेकिन क्या ये रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर दिया। मतलब यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट नहीं किया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे।
यानी यहाँ पे लिटरली अगर हम बोले तो हम ट्रेडिंग अवॉइड करने का कोई बहाना खोजेंगे। जैसे हमें थोड़ा सा भी डाउट होगा हम ट्रेडिंग छोड़ देंगे। लॉस करने से बेहतर है कि हम ट्रेड ना करें। जहां पे हमें फुल सिक्योरिटी दिखेगा वहीं पे हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। और इस तरीके से ये हमारा क्या बन जाता है, ये हमारा अगर हम बात करें तो नो ट्रेडिंग जोन भी बन जाता है। और नो ट्रेडिंग जोन में अगर हम कंफ्यूज हैं तो हम ट्रेड नहीं लेंगे। और जो लोग हाईली रिस्क लेना चाहते हैं वो ट्रेड ले सकते हैं, और अगर आप रिस्क लेते हैं तो आपको रिवॉर्ड भी अच्छा खासा मिल सकता है। और जो लोग रिस्क लिए होंगे उनको यहाँ पे प्रॉफिट मिला होगा। पहला टारगेट पैसे है, दूसरा टारगेट पैसे है, आसानी से सेल साइड की तरफ ये गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे VWAP और pivot point को यूज करते हुए इंट्राडे के लिए TRADING STRATEGY फॉर्म कर सकते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे के लिए ही काम करता है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पे आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। और अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।